राखी में बनाइए बालूशाही एकदम हलवाइयों जैसा। मार्केट में जैसा मिलता है ना बालूशाही, आप भी अपने घर में वैसा ही बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से आप भी रसीली बालूशाही बना सकते हैं। अंदर से रसीली है और बाहर से कुरकुरी। तो चलिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है, कुकिंग स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो को देख रहे हैं, मेरे चैनल पर न्यू है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बालूशाही बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कटोरी ले लिया है मैदा। इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच फ्रेश दही। दही फ्रेश ही यूज़ करें। और यहाँ पे साथ ही मैं दो बड़े चम्मच डाल दे रही हूँ देसी घी। ये घर का बना हुआ घी है। और यहाँ पे हम डाल रहे हैं थोड़ा सा बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर बहुत ही अच्छा खस्तापन लाता है। और यहाँ पे एक चुटकी नमक। नमक से थोड़ा टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए सभी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम थोड़ा थोड़ा नॉर्मल वाटर पानी लेंगे यहाँ पे। थोड़े थोड़े लेके इसे जितने भी आटे हैं सबको इकट्ठा करना है। हमें इसे मल मल के नहीं इसका डो लगाना है, बस ऐसे सॉफ्टली हैंड से इकट्ठा हो जाए आटा, इस तरह से हमें इसका डो तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा डो हो गया है रेडी। काफ़ी सॉफ्ट डो तैयार किया है मैंने। तो इसे हल्के हल्के हाथों से ही इसे डो को तैयार करना है। अब हम एक टॉवल से इसे ढक के अच्छी तरह से रख देंगे करीब 15 से 20 मिनट के लिए। जब तक हमारा डो सेट होता है हम यहाँ पे चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कटोरी चीनी लिया है और इसमें एक कटोरी पानी ऐड कर दिया है। सबसे पहले हम गैस का फ्लेम तेज करके सारी चीनी को हम अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए करीब दो मिनट में चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम हम कर देंगे लो और इसे पाँच से छः मिनट इसी तरह से उबलने देंगे, कुक होने देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चीनी अच्छे से उबल चुकी है, पाँच मिनट हो चुका है। अब हम हाथों में इस तरह से लेके देखेंगे तो यहाँ पे चिपचिपी चाशनी हमारी रेडी हो गई है और इसमें एक तार बनते बनते टूट रहा है। तो चीनी को हमें इतना ही कुक करना है, एक तार वाली चीनी बनानी है, वो भी पूरा एक तार नहीं, बस ऑलमोस्ट वन तार वाली जैसे कि बने। और ये देखिए स्पेचुला से इस तरह से धीरे धीरे ड्रॉप नीचे आता है, तो इसका मतलब ये चाशनी परफेक्ट है, वन एक तार वाली। तो चलिए अभी हम गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑफ। गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद एक बात का ध्यान रखें कि चाशनी को थोड़ा एक से दो मिनट इस तरह से स्टर कर दे ताकि वो क्रिस्टलाइज ना हो। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसे स्टर कर लिया है। और अब देखिए यहाँ पे हमारा डो भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है, पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है डो को लगाए हुए। अब हम इसे हाथों से थोड़ा सॉफ्टली इसे एक दो बार इस तरह से चिकना कर लेंगे। तो अब इसमें से थोड़ा सा हम लेंगे इसका डो और बालूशाही अपना रेडी करेंगे। तो ये देखिए सभी को एक साइज़ में लेना है। हाथों के बीच में इस तरह से राउंड राउंड करके एक पेंसिल ले लेंगे हम अच्छी तरह से धुल के, और उसके हेल्प से यहाँ सेंटर में इस तरह से हम होल कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे होल हो चुका है अच्छे से। तो इस तरह से आप करेंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा दिखने में भी। तो ये देखिए इस तरह से राउंड राउंड करके देखिए कितना ही अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह से हम सारे बालूशाही को रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए सभी को मैंने रेडी कर लिया है बालूशाही को। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे ऑयल। अगर आप चाहते हैं घी में बनाना तो आप घी में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे ऑयल को हल्का गर्म रखना है, बस थोड़ा सा गर्म हो, उसी में हम सभी बालूशाही को डाल देंगे। ये देखिए गर्म इतना ही रहना चाहिए कि वो धीरे धीरे इसमें से बुलबुले छूटे। तो ये देखिए इस तरह से ज़्यादा गर्म हमें नहीं रखना है, बस धीमी आंच पे लो मीडियम फ्लेम पे रखना है, या तो पूरा लो ही कर दीजिए और इसे धीरे धीरे कुक होने दीजिए। तो ये देखिए एक बार में मेरी कढ़ाई में जितना आया मैंने उतना डाल दिया और इसके देखिए कितने धीरे धीरे ये कुक हो रहा है। इस तरह से कुक करने से हमारी बालूशाही एकदम हलवाई जैसी खास्ता रहती है, ऊपर से कुरकुरी और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट। तो ये देखिए तीन से चार मिनट हो चुका है और हमारे बालूशाही देखिए ऊपर फ्लोट कर रही हैं, सारे जो नीचे थे सभी ऊपर आ गए हैं। बहुत ही अच्छी तरह से अपने साइज़ में भी इन्हेंस हुए हैं। तो इन्हें हम ब्राउन, गोल्डन ब्राउन होने तक नीचे से सेकते हैं। जब ये नीचे से सिक जाएंगे तब हम इन्हें दूसरी तरफ से सेकेंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुका है और काफ़ी अच्छे तरीके से ये नीचे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। तो अब हम इन सबको पलट देते हैं, दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने तक इसे सेक लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से हमारे बालूशाही अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। हम इन्हें ज़्यादा डार्क कलर नहीं करेंगे, ये सुनहरा कलर ही काफ़ी अच्छा लगता है बालूशाही का। तो अब हम इसे ऑयल से निकाल लेते हैं सभी बालूशाही को। तो ये देखिए कितना ही बेहतरीन कलर आया है, देखने में बहुत ही खूबसूरत और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप भी ज़रूर इस रक्षाबंधन पे ये रेसिपी ट्राई करिए। तो ऐसे ही हम सारे बालूशाही को डीप फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे सभी बालूशाही को डीप फ्राई करने के बाद मैं चाशनी में डाल रही हूँ इलायची। अगर आप इलायची पाउडर डालना चाहते हैं तो डाल दें। तो यहाँ पे बालूशाही हमारी हल्की हल्की गर्म है और चाशनी भी हल्की हल्की। तो गर्मा गर्म चाशनी में गर्मा गर्म बालूशाही यहाँ पे हम ट्रांसफ़र कर दे रहे हैं सभी को।
तो यहाँ पे एक साइड से हम दो मिनट रखेंगे। दो मिनट के बाद हम फिर दूसरी साइड इसे सीरा में डिप कर देंगे चाशनी में। तो ये देखिए एक साइड से अच्छी तरह से सोक हो चुका है। बस दो दो मिनट के लिए ही करेंगे। तो दो मिनट दूसरे साइड भी हो गया। अब हम इन्हें निकाल लेंगे, ज़्यादा हमें इसे नहीं रखना है चाशनी में। अगर हम ज़्यादा देर तक रख देंगे तो इसका क्रंचनेस ख़त्म हो जाएगा। तो ये देखिए अभी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए मैंने अच्छे से यहाँ पे प्लेटिंग कर लिया है बालूशाही का। और यहाँ पे हम थोड़ा सा लगा देते हैं पिस्ता, जिससे लुक बहुत ही अच्छा आता है।
तो है ना बहुत ही आसान तरीके से ये बालूशाही की रेसिपी। अगर आपको भी बालूशाही बनाना है एक ही बार में परफेक्ट, तो आप इन सब चीज़ों को फॉलो करें, मेरी रेसिपी को फॉलो करें, सारा रेसिपी अच्छे से ले, तो आपके भी बालूशाही फर्स्ट बार में ही बहुत ही अच्छी बनेगी। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, I hope अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। मैंने और भी बहुत सारी रक्षाबंधन पे मिठाइयों की रेसिपी आपके साथ शेयर की है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देखिए चैनल पे, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो आज के लिए इतना ही, फिर आपसे बहुत जल्द ही मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।